आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student ये क्वेश्चन दिया है कि रॉड ऑफ लेंथ एल कोई रॉड है जिसकी लेंथ क्या है एल रोटेट करा है यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी से ओमेगा के साथ perpendicular bisector के along a uniform magnetic field B exist parallel to its axis of rotation जिस एक्सिस के अलोंग वो रोटेट करा उसी के अलोंग पर पैरेलल डायरेक्शन में क्या है हमारा magnetic field है okay the potential difference between two end दो एंड्स के बीच में करा है कि जो दो एंड है तो वो जो potential डिफरेंस होगा दोनों एंड्स के बीच में वो कितना होगा, यही हमें क्या करना है, बताना है ओके तो लेट्स डू दिस तो एक रॉड ड्रॉ कर लेते हैं हम यहाँ पे तो ये हमारा क्या हो गया, ये रॉड हो गया ओके अब हमने इस पॉइंट को क्या ले लिया, सेंटर ले लिया, इसी पॉइंट के perpendicular डायरेक्शन में ये क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। अगर इसको ओरिजिन कंसीडर करें, ये हमारा पॉइंट ऑफ रोटेशन है, इसको ये क्या होगा एल बाई टू, ये क्या होगा एल बाई टू ओके तो ये हमारा क्या हो गया, अब हमें दोनों एंड के बीच में बताना है ओके तो हमने एक स्ट्रिप ले लिया ओरिजिन से ओके एक्स डिस्टेंस पर, जिसकी लेंथ कितनी है डी एक्स है ओके तो इसमें कितना प्रोड्यूस हो रहा है, तो डी ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी बी इंटू इसकी लेंथ क्या है डी एक्स इंटू यहाँ पे लीनियर वेलोसिटी तो है, लेकिन लीनियर वेलोसिटी किसके टर्म में लिखना होगा, ओमेगा के टर्म में, तो इसको लिख सकते हैं ओमेगा इंटू एक्स ओके तो डी इस जो छोटे सी स्ट्रिप है इसमें जो ई एम एफ प्रोड्यूस हो रहा है वो कितना हो रहा है, बी ओमेगा, सॉरी ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गई यहाँ पे, ये कितना आएगा B omega x d x okay ये छोटे से पार्ट में प्रोड्यूस हो रहा है। तो अब हमें टोटल के लिए क्या करना होगा, डी को इंटीग्रेट करना होगा ओके तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक लेंगे हम, माइनस एल बाई टू से प्लस एल बाई टू तक, और इसको क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे B omega x d x okay तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास बी ओमेगा तो बाहर हो जाएगा माइनस एल बाई टू से plus L by two okay ये हो गया हमारे पास। और यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, हम्म, तो इसको हम मान लेते हैं कि ये x डी एक्स, अब x का जो इंटीग्रेशन होता है वो क्या होता है, एक्स स्क्वायर अपॉन टू, और ये क्या हो जाएगा माइनस एल बाई टू से plus L by two okay तो अब हम क्या करते हैं, बी ओमेगा वैल्यूज पुट करते हैं। तो अपर लिमिट पुट करेंगे तो कितना आएगा L square upon eight minus lower limit put करेंगे तो कितना आएगा एल स्क्वायर अपॉन एट, क्योंकि एल का स्क्वायर हो जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो हमारा ई का जो वैल्यू आ जाएगा ये कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा ओके तो अगर हम इसे देखें और अपने ऑप्शन से मैच करें, so A option is right option okay.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।